2019 से पहले PM मोदी ने मोर्चा संभाल लिया है PM ने आजमगर से पूरवांचल को सबसे लंबे एक्सप्रिसवे की सौगात दे दी है बनने से पहले ही ये एक्सप्रिसवे सियासत का एक्सप्रिसवे बन गया है पूर सीम अखिलेश ने इसे सपा सरकार की सोच बताया तो सीम ने अखिलेश पर पलटवार किया वैसे तो PM मोदी यूपी को सौगात देने आये थे लेकिन सौगात के साथ साथ बीजेपी की चुनावी तयारियों का बिगुल भी बजा दिया गया 2019 में किसे सत्ता मिलेगी? कौन देश का बाश्याह होगा? ये तो जनता तय करेगी लेकिन राजनेदिक पाइटियों की अपनी कोशिशें जोर मारने लगी है समाजवादी पाइटी के गड़ आजम गड़ में PM मोदी ने पूरवांचल एक्सप्रसवे की आधार शिला रखकर 2019 का बिगुल फूख दिया मौका तो एक्सप्रसवे के शिलान्यास का था लेकिन PM ने यहां से विरोधियों पर जम करवार किया जिस सीट पर बीजेपी कभी खुद नहीं जीत पाई उसी सीट से PM ने सभा बसपा के गड़ जोड पर हमला बोला उनने कहा कि जने एक दूसरे की शकल पसंद नहीं थी वो अब साथ चल रहे है मोधी मोधी जप रहे है कभी एक दूसरे को देखना नहीं चाहते थे पसंद नहीं करते थे वो अब एक साथ सुबह साम जब भी मिलो मोधी मोधी यह सारे लोग कुल में देख लीजिए यह परिवार वाली पार्टियां है यह सारी परिवाल पार्टियां मिल करके अब आपके विकास को रोकने पर तुले हुए है मैंने अख़बार में पढ़ा कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्षिए रहुल गांधी को नामदार कहते हुए कॉंग्रेस को मुस्लिमों की पार्टी करार दिया मैंने अख़बार में पढ़ा कोंग्रेस पार्टी के अध्यक्षिए स्रिमान नामदार ने यह कहा कि कॉंग्रेस ये मुस्लिमों की पार्टी है आप कॉंग्रेस पार्टी मुस्लिमों की पार्टी है आपको ठीक लगे आपको मुबारत लेकिन ये तो पताएए कि मुसलिमानों की पार्टी भी क्या सिरफ पुरुशों की भी है कि महिलाओं की भी है पीम पर पलटवार करते हुए कॉंगेस नेता प्रमोतिवारी ने कहा कि कॉंगेस पार्टी सब को साथ लेकर चलती है हमारे लिए हर जाती हर धर्म के लोगों का आदर है उनके विचारों का आदर है हम सब को लेकर चलते हैं मोदी जी की तरह हम समसान कवरिस्तान में हम कहीं न कहीं बिद्ध्वन्स में और चोड़तोर की राजनीत में बिखराव की राजनीत में बाटने की राजनीत में ओटों की फसल नहीं उगाते है प्यास्पी मुखिया मायवती ने पूर्वान जलक्स प्रस्वे के शिलान्यास को चुनावी छलावा बताया देश में लोकसवा काम चुनाब नजदीक आगया है तो तब फिर केंद्र वेखास कर उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार को यहां बिभिन योजनाओं के सिलानास करने की याद आईये वसूजी है हलाके इस परकार के चुनावी फैंसलों को तो यहां की आम जनता इन्हें मात्र छलावा के रूप में ही देखती है पूर्वांचल एक्सप्रस्वे अब राजलिती का एक्सप्रस्वे बनने जा रहा है इसके शिलान नियास से पहले ही यूपी के पूर सियम अखले इस यादव सामने आए और इस एक्सप्रस्वे को लेकर कई सवालों को खड़ा कर दिया आ कॉप ना काम तो है नी कुछ दिखाने को, अगर कुछ दिखाने को होटा अपना काम तो शायद अपने काम का शिलानेस करते है और पहले भी मैंने कहा ये इंजिन की सरकार जो करती भाटन का ओधाडन कवदन करती है हमें तो ताज्यव इस बात का आता है कि हम दूसरे की चीज़ का अगर धाटन करें तो शायद हमारे मन में इतना संकोच होगा शायद हम नफेस कर पाएं आपके अखली शादव पर पलटबार करते हुए सीम अदितलात ने कहा कि एक्सप्रा स्फ्रेस वे ना समाज़वाज का होता है ना कॉंगेस का यह जनता का होता है यह सीथे सीदे जन भावनां के साथ खिलवाड है एक्सप्रेस्वे ना समाजवात का होता है ना कॉन्ग्रेयस का होता है एक्सप्रेस्वे जंता का होगा पूरवांचल के विकास का Billy सुप्रेश मैं में जारा अ ये एक्स बस्वे बीजेबी को कितना फायता देगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन कहीं न कहीं मोदी ने आजमगर से मिशन 2019 का बिगोल फोग दिया है गियूर रपोर्ट नैशनल वोई